Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं Carriage Bolt के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस स्क्रीन के सामने में अलग अलग तरह के अलग अलग कंपनीज़ के ये जो Carriage Bolt लेके आए हुए हैं, आज हम बताने वाले हैं कि आपको ये Carriage Bolt किस तरह के बने हुए रहते हैं और इसका Use कहाँ पर किया जाता है। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सके। लाइक एंड कमेंट करके बताना ना भूलें कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एनकेडी कंपनी का स्क्रू वाइसर इसके अंदर में रखा हुआ है। और ये आप देख पा रहे हैं कोली गोल्ड का एक हमने अलग साइज़ लेके आया हुआ है। ये देख पा रहे हैं आप, ब्रिस्टो का भी है एक, हमने ये लेके आ चुके हैं जो कि आपको बता देंगे इनकी अनबॉक्सिंग भी करके कि किस तरह के इसके अंदर में बोल्ट रखे हुए हैं। और ये देख पा रहे हैं आप, फाइलों के भी हैं। तो हम बता देते हैं आपको इनकी अनबॉक्सिंग करके कि इनका Use कहाँ किया जाता है और ये किस तरह के रहते हैं। तो हम बता देते हैं कि इसका Use कहाँ पे किया जाता है। इसका Use की बात की जाए तो इसका Use हम, आप तो जानते ही है कि आपके घर में डोर लगाते हैं आप, उस आल्ड्रॉप में जो कि आल्ड्रॉप किट होती है, उस आल्ड्रॉप किट में आल्ड्रॉप को लगाने के लिए जो पॉइंट्स दिए रहते हैं, उसे फिक्स करने के लिए पॉइंट्स दिए रहते हैं, उस जगह पर इसका Use किया जाता है, जिससे कि इसे लगाने के बाद वह बिल्कुल फिक्स हो जाता है। एक ओर से दूसरी ओर में इसे लाया जाता है, जो कि बीच में प्लेन चूड़ी रहती है इसमें और बाहर की ओर थ्रेड बनी हुई रहती है। तो चलिए हम दिखा देते हैं आपको इसे कि ये किस तरह का बना हुआ रहता है। और इसका Use सिर्फ और सिर्फ दरवाज़ों में ही किया जाता है, क्योंकि आप तो जानते ही है दरवाज़ों में आल्ड्रॉप लगाई जाती है, जो कि आल्ड्रॉप में ही इस तरह के बोल्ट के पॉइंट दिए हुए रहते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम साइज की बात बता दें आपको, ये छः पचास का साइज है और ये छः सैंतीस का साइज है, ये छः पचहत्तर का साइज है, ये पचहत्तर, ये पचास छः का साइज है। तो आपको ये चार साइज, ये पाँच साइज में मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं। आप इनके साइज़ के हिसाब से एक इंच, दो इंच, डेढ़ इंच, ढाई इंच जितना भी चाहे आप ये मार्केट से ले सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये ये कुछ इस तरह के पीवीसी के पैक में काफ़ी अच्छी तरह से इसे पैकेजिंग किया गया है। और आप देख पा रहे हैं यह बोल्ट कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है।
देख सकते हैं आप ये। ये इस ओर से इसमें किसी प्रकार की थ्रेड बनी हुई नहीं रहती है कि जिसे आप कस सके। आप इसे जिस तरह लगा देते हैं तो आप इसे सिर्फ पीछे वाले बोल्ट को ही टाइट कर सकते हैं, क्योंकि इससे यह घूमता नहीं है। इसमें देख सकते हैं आप ये ऊपर की ओर जो मत्थे बने हुए हैं, इसके कारण यह फिक्स हो जाता है। इसके साथ में अंदर में वाइसर भी मिलते हैं हमें, देख सकते हैं आप, जो कि ये स्टील से बने हुए हैं। ये स्टील वाले वाइसर और नट बोल्ट है, ये इस तरह के रहते हैं। ये ये सारे एक ही साइज़ के हैं, जो कि हम बता दें आपको इसका साइज़ डेढ़ इंच है। और भी आपको मार्केट में इसके लिए दूसरे अवेलेबल हो जाते हैं, जो कि साइज़ हम बता देते हैं आपको उनके साइज़ क्या-क्या रहते हैं। और इसकी हम प्राइस बता दें आपको, ये आपको अगर स्टील में लेते हैं आप तो आपको मार्केट में ये तीन रुपये से चार रुपये के बीच में एक पीस मिलता है, जो कि साइज़ के हिसाब से इसकी प्राइस को भी दिया जाता है। ये स्टील से बना हुआ है और इसमें आप अगर मेटल का लेना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल हो जाता है। ये देख पा रहे हैं आप, ये छः सैंतीस का साइज़ है। ये देख सकते हैं आप, ये भी उसी तरह का सेम बना हुआ स्टील से ही बना हुआ यह बोल्ट है, जो कि एक इंच का ये बना हुआ है। ये भी सेम उसी तरह बना हुआ है। इसके अंदर भी बोल्ट और वाइसर आपको मिल जाता है, जो कि वाइसर को लगाने से यह फ्री नहीं रह पाता है। इसकी प्राइस चार रुपये से पाँच रुपये के बीच में है। ये देख पा रहे हैं आप, कुछ इस तरह से बना हुआ ये बोल्ट लांबा दिखाई दे रहा है, जो इन सभी से लांबा है। तो इसकी जो प्राइस है, इसकी प्राइस कुछ ज़्यादा रहती है। इसकी प्राइस की बात की जाए तो ये पाँच से छः रुपये के बीच में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। इसकी पचास छः का जो साइज़ है ये आपको चार रुपये मिलता है और ये तीन रुपये में मिलता है, जो कि साइज़ के हिसाब से इसे रेट दिया जाता है। ये सबसे बड़ा साइज़ है, ये दो इंच से ढाई इंच के बीच का है। और देख सकते हैं आप, ये फैलो का जो एक ही मेटल का है, ये लोहे का बना हुआ है। इसमें देख पा रहे हैं आप कि इसकी क्वालिटी किस तरह की है और इनकी क्वालिटी किस तरह की है। तो अगर आप भी लगाना चाहते हैं अपने घर में इस तरह के Carriage Bolt, तो आप भी एसएस के स्टील के Carriage Bolt को लगा सकते हैं, जिससे कि उसमें किसी प्रकार का जंक ना लगे और वह ख़राब ना हो और ख़राब अच्छा ना दिखे। आप भी अपने घर के मेन डोर में लगाना चाहते हैं, वुड के डोर में लगाना चाहते हैं, प्लाई के डोर में लगाना चाहते हैं, तो आप भी इस तरह के एसएस के Carriage Bolt को यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि और भी अच्छी शाइनिंग दिखाई देती है। तो है गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इसी तरह की हार्डवेयर से रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि हार्डवेयर में क्या क्या टूल्स होते हैं और उनका कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है। Thank you.